अमाहोल ही ऐसा है अफसोर उपस्टीजट काउन सा पुलिस स्टेशन लिखाया नंजाई कोटे ब्रांच चाय कोई भी हो बस वो पुलिस स्टेशन है इतना ही काफी है यहां नंजाई कोटे में मैं किसी का रोना धोना सुनने नहीं आया हूँ लेकिन कोई किसी की वज़े से रोएगा तो उसकी ऐसी की तैसी करूँगा यहां पर मैं कुछी दिन के लिए रहूँगा लेकिन जब तक इस पुलिस स्टेशन में रहूँगा तब तक हम सब पुलिस के ड्यूटी निभाएंगे आया समझ में या वापस समझाओ चलो अब बताओ अपने बारे में सर मैं यहां का हेड कॉंस्टेबल अब्दुल्ला हूँ मेरे एक बीवी है और एक बेटी सर कुट्टम पिलाई एसाई हूँ इसी साल रिटार्मेंट है सर मैं गोबिन हर चीज में माहिर है यह बात और है कि जो भी करता है समगर्वर हो जाता है सर मैं ट्राइवर हूँ, बिजु, 30 साल का हूँ फैमली के साथ रहता हूँ सर मैं राइटर सुंदर हूँ, 30 साल का हूँ मेरी एक बीवी और दो बच्चे है बिज्जो अपनी जीप की स्पीड कैसी है अभी? सर जीप की जितनी स्पीड है, उतनी स्पीड से चला कर अभी वापिस आता हूँ आप डिजल का खर्चा मैं दूलगा, जहां बुलू हमा लेके चलोगे ठीके सर चुप जारे दू कहीं ठूंड के रहेगा, दुष्टों का जुन्ड है ये बच न सकेगा कुछ तो भी बात है वहकी हवाओं में, उड़ा के लेके जाएगा, तुझको कहीं दूपूरी तैयारी से आज लिकले है लेडीज़न जट्मन, गेट रडी मैं चन्यता प्रावासन पर विश्वास करने वाले देश के लोगों के लिए ये खुश खबरी है आप लोग अपनी दुकान बंद करने की बजाए चैन से सिंदगी बिता सकते हैं अब आपको किसी से डरने की सरूरत नहीं है आप बजा आगया हैं अंत देखकर रोके से ना ये रुके का बेजो यस से जीब तयार है? आप से आया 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 रे संग लिए काली राग आया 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 रे बनके तेरा विना आया आया थूआ सा उडा के क्योंके है कातिरा ... बाग बागरे भाग ले तू आज लेके प्रणी क्यों रहे इतनी जल्दी ठक्या तुम मैं सुबह चार बजे उठकर ऐसी रनिंग करता हूँ और कभी ठकता है नहीं स्टैमिना चाहिए सब लोग ध्यान से सुन लीजे अब आपको डलने की कोई सरुवत नहीं है आपको जो भी शिकायत हो लिक्कर बॉक्स में डाल दीजे शिकायत करता का नाम और पता गुप्त रखा जाएगा पबलिक से हम सपोर्ट की अपिल करते हैं एक बात और ध्यान रखिए आगे से अगर किसी ने आपको कोई धमकी दी तो सुन्दराम बस करो ठीक है सुर को के मां गंगली हर चाओरा है ये बोलेंगे तुझसे महा प्रलैका हुआ है आगाद युद्ध हुआ शुरू बचना हम से आज रुप जारे तू कहीं भूड के रहेगा दुष्टों का जुन है ये बच न सकेगा सर मैने उसको बहुत पिटा लेकिन उमान नहीं रहा है थाट डिगरी दूँ क्या लाइको टम अर्दो उसे मज़ आ गया है अंध देखकर रोके से ना ये रुके का आयारे बन के यमराज, आया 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 रे apostle लीये कालीराज, आया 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 आयारे बन के तेरा मितनान, आया respectfully साथ पैरुमन नाम की एक सडक है जादा तर तमिल के लोग वही पर रहते थे लेकिन अब अपू के शासन की वज़े से उन्हें प्रवासन करके जाना पड़ा है अब कोई भी तमिल यहां नहीं रहता है सर वापस आने वाले अमरनाथ के नाम से बहुत डरते हैं सर सच बोले तो यह बहुत बुरा है सर इस प्यारे से शहर को पापियों ने एक जंगल बना करके रखा हुआ था जबसे तू यहां पर शिकारी बनके आया है यह लोग डर डर क्या भागने लगे हैं पर इतना कुछ होने के बाद भी मैं ही हूँ जो तुम्हारे साथ अब तक खड़ा हूँ अब तो नंजय कोटे के तुम्ही राजा हो तो प्रजा पे कुछ हैसान करो ना मालिक हो सके तो थोड़ इसी हमें भी पिला दो मालिक हुआ इस गाओं में कोई मर्द नहीं है क्या राजिंद्र मर्द क्या और वो भी यहां पे हाँ थूआ मैं जरा नीचे दखो क्या रहा हूँ कि यहां रहा हूँ मैं खराब कर दिया । कि है लो हुआ है वह है तो तो प्रजाब तो अीज़्यों आपकर के तो शोड़ें आप नंगार नहीं पाटकि में खरेंसे द्ल्रम मॉँर्ट करण भाष्वाम बाई इस बंदे में बहुत गर्मी है मेरी बात तो बहुत हलके में ले रहा है अरे देख क्या रहे है इसे हॉस्पीटल लेकर जाओ सर आप क्या सोच रहे हैं हां एक गाओ था जहांके लोगों को वहां से निकाल दिया गया मेरी भी बच्पन की ऐसी ही एक कहानी है उस कहानी को मैं याद करना भी पसंद नहीं करता और जो हम पसंद नहीं करते हैं उसे ही जो भी याद दिलाता है तो उस पर गुस्सा तो आए गई न इसलिए मैं ऐसी पेश आता हूँ आगे से ध्यान में रखना ऐसा होने न पढ़े और नंजाई कोटे में हतियार का करोबार नहीं चलना चाहिए मेरे प्यारे सर नंजाई कोटे में मिठाई के दाम पर हतियार मिल जाते हैं ऐसा मैंने कहता लोग कहते हैं मैं हतियार सिर्फ उन्हें बेचता हूँ जिनने मैं अच्छी तरह से जानता हूँ और सर आपको आपके पसंद की हर चीज मिल जाएगी अपना मुव बंद का रहे है नाइन एमेम कोल्ट है इटालियन मेड लाइट वेट मेटालिक फिनिश और मैगजिन कपैसिटी के बारे में पूछ ये ही मत इतनी कीमती है कि मार्केट में अवेलिबल नहीं निशाना कभी चुकता नहीं है सर अगर चाहिए तो गिफ्ट समझ आज के अरख सकते हैं मुझे खरीदने की कोशिश करो गया तो यहीं बंदुख चलीक अगा कर दो कि कि अधिए जब वो यहाँ आया था तो उसके साथ कितने आदमी थे भाईया कैसा सवाल कर रहे हैं अब अगर मैं चाहूँ तो अभी पुलिस टेशन पहुँचकर उसे उल्टा लटका कर मार डालूँगा और इसमें वक्त नहीं लगेगा ये देखिए इलेक्शन होने वाले हैं इसी लिए छोड़ दिया उसे तो फिर वहाँ जाकर बोलना चाहिए ना चार भाड़े के टट्टू अपने पास रखके ये चोर पुलिस का खेल मेरे साथ नहीं खेलने का वो अपना पुलिस के किसी और के हाथ से धुलवाना चाहता है क्या अरे वो दोनों भाई ऐसे ही मुझसे आकर मिले देखो कुछ बातें छुपा कर रखने में ही भलाई है यही अकलमंदी है ओ अकलमंदी की बात कर रहा है अपने बदन पर ओड़ने के लिए एक छोटा सा कबड़ा नहीं था तुम लोगों के पास इतनी जल्दी भूल गया क्या विज्यानन्द तुम्हें वहां से लेकर यहां तक पहुचाने के लिए मैंने क्या कुछ नहीं किया एमपी यादाश्त कमजोर हो गई तुमारे डॉक्टर इसका बीपी बेकार में चेक कर रही है जाकर बच्चे को देख तुम्हारे भाई के खिलाफ मैंने कभी कोई बात नहीं किया लेकिन अभी जो यहां पर बैठा है वो मेरा बाप है उससे इज़त से बात किया करो अरे जस्ट मिस जो हम माइस्क्रीम फैक्टरी में पावर सप्लाई देखे थे थे ना वो एक ग्याससिलिंडर के पावर के बराबर है एक बड़े बंगली का उड़ाने के लिए एक ग्याससिलिंडर काफी है आप क्या बोलते हो इसके लिए कोटरेस मी ग्यास सिलिंडर senior Canada करूंगा a अगले संडे उस से निकल कर रखिये देख लूंगा सर सुन्दर्म ने फोन किया था वहां रास्ते में डिवाइपी पार्टी और एसीपी पार्टी के बीच में जगड़ा हो गया है उसने हालात समालने की कोशिश की पर उससे कुछ हुआ नहीं वो पूछ रहे कि आप जाएंगे वहाँ आप पार्टी परवाशन ने परवाशन निकाल दिया था उनसे मिलने के लिए कर रात को आया था लगता है इनकी दिमाग में कोई प्लान है जब मैंने जाकर पकड़ने की कुछिश की तो मेरी बात भी नहीं सुनी प्यारे देशभक्त नागरिकों जब एक बेगुना आदमी को दो गुंडे मिलकर मार रहे हो तो गाव वाले खड़े होकर तमाशा देखें ये गलत है एक सिम्मेदाब नागरिकों कभी खड़े होकर तमाशा नहीं देखना चाहिए आज जो किसी और के साथ हो रहा है कल वो आपके साथ भी हो सकता है तो क्या करेंगे? इधर पुलिस वालों की कोई जरौत नहीं है बुला जिसको बुलाना है अगर किसी भी वर्दी वाले ने याक कदम रखा न तो उसके भी ऐसी यह आलत करूँगा याद रखना प्रियो नागरिकों यह कोई मामूली हास्ता नहीं है अब आप लोगों के सामने असली तमाशा पेश किया जाएगा गुंडा गर्दी का समय अब समाप्त हो चुका है कैसे? यह आप आगे देखें उची आवाज में धंकिये देने की कोशिश मत करना उची आवाज सुनना मुझे पसंद नहीं है और रहे मुझे धंकिये देने की बात तो तेरा बाप भी दुबरा जनम लेगा न तो भी कुछ नहीं हो सकता आवाज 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 नहीं हो सकता इस पर उमर का नाम लिखा है उमर को उठाओ इस लेटर में लिखा है रसाक को उठाएंगे इसमें भी लिखा है रसाक को उठाओ वीजु को उठाने लिखा है अब इसने क्या गुनाह कर दिया उमर कूठाव लेखा है उमर कूठाने की हम्मत है क्या उमर बहुत बड़ा सिर्दर्द है सर अगर तुमारे अंदर हम्मत है तो इन सब को छोड़ कर अमरनात को उठा के दिखाव लेखने वाले का नाम जोर से पढ़ो एक लेटर पर भी किसी का नाम नहीं लिखा है सर जिन जिन को उठाना है उनकी कम्प्लीट डीटेल मुझे मिलने जाहिए हमारे पास उनकी कोई डीटेल नहीं है सर वो डॉक्टर सहीबा इंतजार कर रही है बच्चों को वेक्सिनेशन देने की बात कर रही थी आप जारा उनसे मिलनेंगे क्या ओके सर में संगीता हूं डॉक्टर संगीता हैदराबाद से हूं अमरनाथ मेरे कजिन है वो यहां पर नहीं आपाये तो उन्होंने कहा कि मैं आकर आपसे बात कर लूँ मड़म आप डरिये मत जो भी है सर देख लेंगे नंजन कोटे में आना ही आपकी गलती है सर ये जो आप चोर और पुलीस का खेल खेल रहे हैं न अगर ये चलता रहा तो आप कहीं के नहीं रहेंगे और आप के लिए अच्छा रहेगा अगर आप अमर के मामले में दखल अंदाजी ना करें इस बात को आप अपने दिमाग में बिठा लीजे यही कहने आई थी MP विजयानन के एक लौती विटी विदेश से पड़ी है डॉक्टर है ये एक हैद्राबाद के लड़के से प्यार करती थी और वो दोनों बहुत क्लोज हैं लेकिन एक दिन अचानक उसके प्रेमी का एक्सिडेंट हो गए और एक्सिडेंट के बाद वो कोमा में चला गए डॉक्टर ने कहा कि उसका बचना मुश्किल है तो अमरनाथ ने उसके प्रेमी को उसके ही सामने मार डाला और प्रेगनेंट हुई संगीता को यहां गाउ लेगरा लेगरा एडवोकेट लक्षमन जो अध्यक्षपद निभा रहे थे उनके जगे आप किसी और को चुनना होगा अगर उस पद के लिए किसी और ने कोशिश की तो उसका भी मनुहर जैसा ही हाल होगा जब पार्टी के लोगों को पार्टी में विश्वास ही नहीं है तो इलेक्षन से पहले AICP को अलग करने में ही भलाई है तो फिर सब लोग सर्व सहमती से किसी एक व्यक्ति को अध्यक्षपत के लिए चुनो वही इलेक्षन लड़ेगा पार्टी के चार-पांच नाकामयाब मेंबर्स में मैं भी हूँ सिर्फ पांच साल पहले तक ही हमारे पास जन्ता के विश्वास और सपोर्ट की ताकत थी लेकिन अमारनाथ ने उन सब के बीच में डर पैदा कर दिया उस बदनाम DBI पार्टी को खरीद लिया सिर्फ इतना ही नहीं इंद्रा स्टेट के हजारों परिवारों का नाम ये कहकर काट दिया कि वे दूसरे राजचके हैं लेकिन जो लोग AICP पार्टी में शामिल थे उनको हडाने की इमत नहीं कर पाए पर जब वो लोग गाह छोड़कर जा रहे थे तो उनसे हमदर्दी नहीं जताई अगर हम ऐसा करते तो उन लोगों की शक्ती से हमारी पार्टी मजबूत होती अब इलेक्शन तक इंतजार करना होगा मज़ा और कुछ नहीं कहना आप हमारे दर्शकों को क्या ये बता सकते हैं कि आखिर इस समस्या का आप लोगों की तरफ से कोई हल निकल भी सकता है या फिर नहीं इंद्रा स्टेट में कोई भी नहीं था अब वो ये पूरा स्टेट तो बेचने वाले हैं ये सब कॉर्परेशन में चलने वाली एक शाजिश है तमिल लोगों को वहां से हटा कर इन लोगों ने इस जगा को हड़ाप लिया है इस वक्त हमारे साथ नंजन कोटी के MP श्री विजयन अंदन जी जुड़े हुए है हेलो श्री विजयन अंदन जी आप सुन रहे हैं हाँ हाँ मैं सुन रहा हूँ आप सवाल पूछी इलेक्शन अब काफी नजदीक आ चुके हैं एक सीट के लिए कई सारे उम्मीदवार एक साथ खड़े हैं अब ऐसे वक्त पर तो क्या D.Y.S.C. दो भागों में बढ़ने वाला है अगर इन लोगों में मेरे दल को कमसोर करने के इतनी हमत है अगर मीडिया की आड में कुर्सी पर बैठ कर अपनी मनमानी करोगे तो फिर हमें इसके बारे में सोचना पड़ेगा तो इसमें मैं क्या कर सकता हूँ? तुम ही बताओ जो बोलू करोगे? करूँगा, जरूर करूँगा क्याओ, क्या बेठ के लिए, थिसले के दी बाओ राइजम जय जय विठी है इसमजगे फिर दोलाएज के फिर दुम्हान राएजन्स K देखेगह definitely उमर तुम्हें सुम्वार को पुलिस टेशन आना होगा ऐसा ही नी बुलाया है तु पुरान अब्दुल नहीं लग रहा है तब सब्सक्राइब बुराना अब्लने कि लिए अब बीकितु अफ़ारो मजाग बंद करो उमर, तुम्हें सुमवार को पुलिस टेशन आना ही होगा, यही तुम्हारे लिए बेतर होगा आऊंगा ना, वो ऐसे भी उस नए इंस्पेक्टर से अब तक मुलाकात नहीं होई, आके मिलता हूँ अच्छा इसे घर में सब ठीक ठागया ना आप से कुछ कहना था, मैं बचपन से इंजीनियर बना चाहता था, लेकिन मेरे पापा ने मुझे अपनी तरह एक पुलिस वाला बना दिया, यह उनका सपना था अरे, यह क्या, सिलिंडर है, आग लग गई तो यह लेजी, फिर भी मैंने ट्रेनिंग के साथ बीटे कम्पलीट किया, इस बीच में उनका स्वर्गवास हो गया तब से मैं ड्यूटी जॉइन करके अपनी दादी की साथ रहता हूँ यह जो स्मेले यह वाकरी गयस का है या तुम्हारे पेट की गयस है, सर, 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 यह रेगुलेटर काम तो कर रहा है ना, आज कल खाना पिना ताइम भी नहीं देख रहा है, बिजू, ज़रा वो रेगुलेटर चेक करना, ओके, अरे, सर, हमारे पस तरिफ तस सेकंड बचाए सर, अब नौ सेकंड, चल लो फागो, अरी को भाग रहा हो, फागो चल दे, अरे रुखो मेर ले, सर, लेडीज होस्टल के बगल में एक घर किराए से देना है, अहां, सर, आपको किराए के घर की तलाश थी न, लेडीज होस्टल के बगल में एक घर खाली है, जो पिछली कुछ समझ, हाँ, सर, मैं पोच गया हूँ, सर, आपके क्वाटर से धमाकें की आवाज आई थी, हाँ, तुम से कल आने के लिए का था न, वो क्या है न, सर, मुझे लोगों को इंतजार कराना बहुत पसंद है, मुझे भी, अगर हमारा साथ दोगे, तो ही तुम चैन से ची सकते हो, आज तक मुझे से किसी ने ऐसे साथ देने की बात नहीं की, चलो आओ, आगे से मैं तुम्हें किसी नेता के साथ नहीं देखना चाहता, और उसी तरह एक भी नेता तुम्हारे खातिर मुझे नहीं मिलना चाहिए, दोनों में से चाहिए जो भी होगा, उसका नुकसान तुम्हें ही स्याना पड़ेगा, अरे उमार, कोई अच्छा खर किराएपर हो तो पताना, ज़रा देखना है, गाड़े निकाल, नमक वगेरा ठीक है ना, स्टेशन जाने की बात से ही गोविंद डर जाता था, एक दिन मैंने पूछा कि गोविंद आज तुम पुलिस स्टेशन कैसे जा रहे हो, पता है उसने क्या जवाब दिया, कि सर वहाँ पर है, वैसे सर आप यहाँ है तो क्या वो स्टेशन नहीं जाएगा, रुक रुक रुक, सुबह नहाया था क्या, पारवाती जी मैंने सुबह नहा लिया था, सर, मामला इतना मामूली नहीं है, जिन जिन गुंडो को हमने बुलाया वो सब पुलिस स्टेशन में है, और हम टाइम पे नहीं पहुचे तो गडबड हो सकती है, इसलिए हमें जल्दी निकलना चाहिए, जिन जल्दी नहीं है, भाई, वो देखो आया, कुटम भाई, दो चाहे लाना, सुन्दर चाहे लेकर आओ, आपको जाने में तकलीफ है गया, नहीं सर, यहां का एक्शन भी सने ही करना चाहता, वो सब मैं देख लूँगा, यहां सब बातें ही तो होंगे, तुम जाकर आओ, अहां ठीक है, जाता हूँ, वहाँ पर जो आदमी खड़ा है न, जिसके बाल बहुत लंबे है, वो लंबे बाल वाला, उसका नाम रजाक है, बैंगलूर का रहने वाला है, हम जो भी कहेंगे, वो करेगा, दस सालों से इस आदमे के साथ कौन कौन है, पांच सालों से, एक साल से, जो पीछे छुप रहा है, वो ज़रा सामने आओ, तुम कितने सालों से इन के साथ रहते हो, बारह साल होगे सर, ये बात में इतनी देर से पूछ रहा था, सार, सारी कुटों भाई, क्या बात है, अब्बू, तुमने उस पर ध्यान नहीं दिया था गया, अब्बू के हाथ नहीं लगा, इस वज़े से मैंने उसे पूछा नहीं, तुमने उसे अपने साथ रखके बचाया था ना, सच सच बोलो, इतने अत्मी खड़े करना, यह कोई अकलमंदी नहीं है, बहुत गहराई से सोचना पड़ता है, और वो गहराई तुम्हारे पास नहीं है, तुम्हारे दोस्तों ने मिलकर जिन लोगों को मारा है, वो इस भीड में, यह खून खरबा कभी खत्म नहीं होगा, और इनके घर में जो बच्चे पैदा होते हैं, वो भी इसी काम के लिए पैदा होते हैं, तुम्हारे घर में कौन पैदा होता है? यहां आज के बाद, बच्चों को पोलियोडोस दिलाने के लिए भी कोई घर के बार कदम नहीं रखेगा, अगर यह इस घोटाले में दुबारा दिखा, तो उसकी बजाए तू पिट जाएगा, अज़े देख, इतना काफी है, यह और करूँ, एक काम कर तू यह आके कर ले, आज कल तू जादा नखरा दिखा रहा है, क्यों रे, एक काम की बात करूँ, तो तुझे लगता है कि मैं नखरे दिखा रहा हूं, एक पंखा थीक से सैट नहीं हो रहा है, तू मुझे ज्यादा मत सिखा, मुझे पता है मुझे क्या करना है, तू तेरा देख, मैं देख लूँगा लेकिन तू यही पर बैठा रहे, क्या है चिरकोट, तू अबने आपको बहुत बड़ा तोप समझता है, अगर दोबारा मेरे बारे में कुछ का तो मैं तेरा मुझे तोड़ दूँगा, अच्छा मुझे ú debunk टोड़ेगा, चल तोड़ के दिखा, तोड़ने से ब बंगा ठीख करके दिखा तोड़ क्या हुआ, तो क्या हुआ आए यह क्या हुआ, तो मुझे आशियो अि है तेरी तो हट, हट, अट, ट, हट, है तोड़ मृचन। हमने तजचा स्प설 घ। उम्मर यह दिखाएगी तो तेरे सारे काम हो जाएगे कोई टेंशन नहीं ले बेटा अच्छे से पड़ाए करना हाँ पिता जी हाँ अब्दुल्ला सर आ गया आओ सर बैठो मैं बस आपकी बेटी को जिन्दगी के बारे में बता रहा था बहुत होश्यार है आप बेठी ना सर सच्छी में मान गया सर इंस्पेक्टर बोले तो ऐसा ही होना चाहिए उस वक्त में थोड़ा डर गया था लेकिन आपकी टेंशन जाधा थी वो आज नहीं तो कल चला जाएगा लेकिन आप और मैं यहीं रहने वाले हैं ना खेर छोड़ो अबदुल्ला मेरे खातेर अपने सर से बात करो उसे समझाओ यहां ऐसा नहीं चलता यहां कोई किसी के काम में टांग नहीं यड़ाता मैं आपके काम में यड़ाता आप मेरे में यड़ाते परना टांग कट जाती है अ दिदी इसकी क्या ज़रूरत थी अच्छा है बहुत अच्छी है जैसे मैं यहां आया वैसे ही बीजु सर के घर कुटुम सर के घर और गोविन सर के घर में जाओंगा और उन्हें भी समझाने की कोशिश करोंगा आगे तो आप लोग जाने आप लोगों के किस्मत चलता हूं सर चलो गोविन सर गोविन सर गोविन सर गोविन सर भाई गंटी बजाओ अरे ये सीडियों से नीच उत्रो हाँ अब ऐसे मत घुरो यहीं गोविन का कार नामा छिपा है जाकर गोविन से कहो कि उमर भाई मिलने आए ओ तो तुम ही ओमर भाई आधी रात को अकेले घुम रहे हो तुम्हारे घर वाले तुम्हें मना नहीं करते मेरा गोविन और उसके सर तुम्हारे ही घर पर गए हैं जाकर उन्हें वापस भेजो जल्दी जाओ अब्दुल्ला स्टॉप बहुत अच्छा है अब्दुकां शुक्रिया हुँ हुँ सर खाने का तुम्हारे वो खड़ने ले लिया ला रिमोट दू मुझे अरे दर नाई यार ला नाई दर आपका किना प्रोग्राम चादू होगे होगा अब्दुक चली तो बंदुक चलेगी तो भी अरे उमर अरे अरे आपक रजीया जरा उमर को चाए या कॉफी पीने के लिए लाकर देना अल्ला बातों बातों में मैं बूली गई कि तुम्हें चाए भी लानी है अब भी लातीम अरे उमर बैठो या यार रजीया मुझसे पूझ रही थी कि नंजाई कोटे का क्या हाल है नंजाई कोटे मेरा दुड़ी है यार रहने के लिए घर नहीं है साथ देने ओले वीवी बच्चे नहीं है लेकिन तेरे बारे में सोच के अफसुस हो रहा है कि तेरे साथी इस बात को जानकर बहार बताएंगे तो तेरे दिल पे क्या गुज़रेगी इसलिए बता रहा हूँ आगे से कुछ पूछना है या सवाल करना है तो मुझसे परसनली मिलकर करना जिस घर में औरते रहती हों वहां खुसकर टाइम पास करना ये अच्छी बात नहीं है गंदी आदत ही है आप जूस तो बहुत अच्छा बनाती है चलता हो मैं अच्छा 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 चलो रहे तो फेर अब तुम्हें अक्कल आ जाएगी तुमको देखा तो ये खयाल आया अच्छा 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 आश्जा मुल्या अच्छा अपने लोगों को सीट मिलनी ता है, लाल जहन्डा जीता तो राजसभा, हारा जहन्डा जीता तो लोकसभा, तो यह मंत्री सभा क्या होता है, यह राजनिती का खेल है, हमारा आगला टार्गेट दिल्ली है, भाई, गुच समझा, ठीक है, मैं बताता हूँ, सर, कौन सा पुलिस वाला था वो, उसके पुलिस स्टेशन पहुंचने से पहले तक तुम लोग गिल्ली डंडा खेल रहे थे, उन लोगों से कैसे निपटना है, यह बात समझानी पड़ेगी क्या, बात वो नहीं है सर, वो पुलिस वाला बहुत गरम खुपड़ी का है, उमर, फिलाल मुझे छोटे लोगों के बारे में सुनने का टाइम नहीं है, वो जो कोई भी हो, इलेक्शन होने तक उन सब को अपने काबू में रखो, खा के जाना भूग लगी होगी, सर, मैं जाकर डॉक्टर से मिलकर आता हूँ, कर दो कोईद बारे में रखो, जाकर बारे में रखो, बारे में जाकर आता हूँ, कर दो कर दो सर डॉक्टर के कहने के मताबिक अबदुल्ला का दायना पेर ओपरेट करना पड़ेगा सुन्दर का सर वो भी गौड में है वो अमर था सर रास्ते में लोटते समय ये सब हुआ असल में वो आपको ढूण रहा था अचानक पीछे से हमला कर दिया अचानक प्मेंट אתה स है वो बस्तु कर कि अग्यायर ग्या हो रहाण वोड़ेगा सर, लगता है वो हत्यार लेकर चले गए कुछ भी ले जाने दो, अपने पस तो समय है न? ज्यादा आदमी नहीं मिले क्या? यहां क्यों आया है? पीट में चमका गए थी डॉक्टर ने कहाई कि अच्छे से मालिश होगी तो ही ठीक होगा देख, इस नंजय कोटे में जो भी आया है कभी काम्याब नहीं हुआ अगर हुआ भी तो यहां से बाहर नहीं जा सका अगर तुम्हें ऐसा लगता है कि मैंने काम्याब भी हासिल की है तो इसका मतलब वो पुराना नंजय कोटे नहीं रहा कर दो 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 कर आज दो प्लिए झाल हुआ प्लिए जए widely जम झाल में बर बर उस दिन पुलिस टेशन में जो तुने किया उस बात को मैं भूला तक नहीं था और उस पर तु मेरे घर में गुसाया तुझे पता नहीं तुने किस से पंगा लिया है एव एंकाट खतम कर देजे खतम कर देजे कर दो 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 कर और काट डालो इसे यार्णी टृगす प्र 0 गूछे और दूपल जुछ भर रिखाए रपड़ए प्रूपरों जूचर रिखे प्रप्राए पर नहीं बूचे चिर अवर भास वाँ यो प्राएव इन जुछ प्राएव हुएुएुँ हुएुएुएुएु गवायु कर दो कर दो कर दो खूँआ कर दो कर दो कर दो कर दो गिस सकत्वाई तो राएपाइँ वीजियो वीजियो सर, सावान लेके आ गये, तो अब क्या करें? ओमर का दाया पैर निकाल दो, और अबदुल्ला जब अपनी आख खोले, तो दुनिया ना देखे, सर. करें टार सकर्च करें झाते हैं, एक अब कर देखे, सर. युले करें लेके आथ, और निके आथ, युले करें, वे जाथे, सर. सर, हमें इसका किराया तो देना ही पड़ेगा और सबूत मिटाने के लिए इसे किसी तालाव या नदी में फेकना होगा तो फिर उसका दूसरा पेर भी काट दू क्या? नंजय कोटे से कई लोगों को माल कर भगा दिया गया उनके वापस आने से भी नहीं बनेगा ये नंजय कोटे अमानाथ और अब्बू सब को जोपड़ पटी में भेज देंगे उपोजिशन पार्टी के हो इसलिए उन पर रैम दिखा रहे हो गया उन बातों की मदद लेकर अगर किसी तरह की गंदी पॉलिटिक्स करने की कोशिश करोगे तो मैं उनका साथ नहीं दूँगा और तुम जिन लोगों की बात कर रहे हो वो सारे हाथ पर हाथ धरी खड़े थे जब उन लोगों को भगाया गया था मेरी भावनाओं को उक्साओगे तो पहले उनको मारूंगा सर ये पार्टी की बात नहीं है मैं पार्टी से अलग हो चुका हूँ वैसे भी नंजे कोटे में रहने वाले सही हैं क्या वो भी तो गलत है सर मेरे साथ आम लोग खड़े हुए पार्टी की लोग नहीं सब की ख्वायशे की जुगए हैं उन्हें वापस आना चाहिए उन्हें के कहने पर मैं ये काम कर रहा हूँ और इसमें मुझे आपकी मदद चाहिए आपका वक्त बरबाद नहीं करना चाहता मुझे लगा था कि आप हमारा साथ देंगे एक बार चलकर वो जोपड़ पट्टी देखिए आपने जो भी कहा मैंने सुना अब मैं जो कहूंगा वो सुनिये नंजय कोटे में अभी भी सबका घर है तुम्हारा जो भी नुक्सान हुआ है संपत्ति सामान और धर्ति उन सब के निशान वहाँ पर मौजूद हैं तुम्हारी पहचान नहीं स्टेट अभी भी नंजय कोटे में है अगर तुम हिम्मत करके फिर से वही सिंदगी जीना चाहो तो तुम्हें कोई ताकत नहीं रोग सकती तुम सबको यह हख है कि तुम भी सोमू की तरह जियो हमारी एकता नंजय कोटे में वापसी तक ही नहीं रहेगी उम्मीद करता हूँ कि आगे भी बनी रहेगी जो लोग पार्टी छोड़कर आये हैं वो भी नंजय कोटे के ही लोग है अजय, बाबू, प्रसन्ना, दीपू, वहिदा टीचर और रिनु मेडम आज तक किसी भी अकबार और टीवी के लोग आकर हमसे नहीं मिले हैं अमरनात की डर की वज़ा से ऐसे में जब लोग वहाँ जाएंगे तो अमरनात ये देखकर चुप रहेगा क्या नंजे कोटे में वापिस जाने का दिल तो करता है लेकिन हम लोग जैसे सोचने वैसे होने वाला नहीं है यहाँ जितने भी लोग है उनको डर अमरनात से ही है वो बहुत ख़तरनाक है तुम्हारे अंदर जिस चीज का डर बैठा हुआ है पहले उस डर को निकालना होगा और उसे बहार निकालने के लिए आपको वहाँ अंदर जाना ही होगा अपु बाई इससे ज्यादा परदाश्ट ने होगा अपु बाई उस पुलिस वाले ने मेरा पीछा किया और राष्टे में ही मुझे गारी से उतार दिया बीच राष्टे पर मुझे बहुत मारा और उस हैसाई ने मुझसे पैसे भी ले लिए मैं अकेला अदमी क्या कर सकत अपु बाई यह जो सूरज है ना यह तमीलियन लोगों से मिल गया है खबर मिलते ही उस पर शक होने लगा था अब वो कैश नहीं मिलने वाला ज्यादा सोचो मत मैं उसे दिन उससे डिल करने वाला था लेकिन आपने मुझे रोक दिया आपकी वजह से मैं रोक गया वरना उ आपमी लोगों की सोच बदल के रख देंगे और इसी लिए मैं बोलता हूँ क्या बोलता हूँ यह कैश हैंडल करने का काम मैं नहीं करने वाला यह मेरे बस की बात नहीं है नहीं तो ऐसा ही बिचारा मारा जाएगा बहुत हिम्मत वाला आदमी है वो वो हिम्मत वाला है इस जितना भी रखम गया है वो इस पूरे गाहँवालों को खरीदने के लिए काफी था जानते हो इस इलाके में जो भी रहता है वो डीवाई पार्टी के प्रती जो इज़त है उसकी वज़ा से नहीं बलकि एक डर की वज़ा से है और उस डर का नाम है One and only Amarnath चल तू पढ़ तू अपने हाथों को बना अपना भगवान रे कल जो था अपना उनको अपने दम पे सवार ले मन में तेरे है जुनू उसको भुजने ना देरे बस आगे बढ़ता जा है दिल चुपा था कहीं तेरे ही अंदर तेरा भगवान रे चल तू बढ़तू अपने हाथों को बना अपना भगवान रे कल जो अपना उनको अपने दम पे सवार ले आएगा आएगा एक सुबह नहीं सिंदूरी मत रुकरे चल ता जा हर बंधन है नायासा यहां तेरा प्यार मांगे तेरा उपकार माने तेरा हो इनको तू अपना ले आँखों को सपना दे खावों का दोई हत ना हो पाए फीपक में जोती सा सपनों में है मोती सा कुछ यूँ है दुन तेरा कट जाए अंधेरा प्रतिबंधक हो जो भी उन सब से लड़ ले चल तू बढ़ तू अपने हाथों को बना अपना भगवान रे कल जो था अपना उनको अपने दम पे सवार ले अपनी जिन्दगी को समार लोंगी इस पर भरोसा करने से कुछ नहीं होने वाला अब क्या हो गया इतना कुछ तुमें दिया वो काफी नहीं है औरत पर गुस्सा करो तो शाप लगता है ये बात कभी नहीं सुनी गया नहीं कैसे सुनी होगी ये सब अनुभव से पता चलता है तुम यहीं काड़ी में आराम करो मैं एक काम निप्टा कर आता हूँ ये तो लडाई की शुरुआश है हम पर दबाव बनाने की कोशिश मत करना हमीरे तुम्हें उचाई पर पहुचाया है हमें दबाकर रखने की कोशिश मत करना अमर्नाथ कान खोलकर सुन लो हमीरे तुम्हें इतनी इस्द्धी है ये सब एक चाल है अमर्नाथ ये सारी चाल है तुम्हें गाउवालों को हटाने का काम रोको ये चंग से पहले का शोला है तुम हमें दबाकर नहीं रख सकते वा क्या बात है आज तुमने मेरे इतनी तारीफ की है जितनी मैंने कभी नहीं सुनी तुम्हारे बोलने के पीछे किस की ताकत है मुझे यही जानना था अब तो ये वक्त ही बताएगा कि किस की ताकत में दम है प्रवचन चालो रखो प्रवचन चालो पैसा देंगे में भाई से जितना पैसा मांगें उतना देंगे कंफा में तो टेंशन मतले अरे बोला ना सव टक्का कॉलेज के फंक्शन में कितना पैसा खर्श होगा हम भी जानते हैं वो जितना मांग रहे हैं उससे आधा देकार वो जगा अपने नाम कर लेंगे अच्छा वो रजाक कहा मेलेगा बैंगलूर में बात कहा है नए कुछ नहीं रिजल्ट का कोई टेंशन मतलो मा सब सही होगा बूल रहा हूं ना तो गाड़ी में जा में आता हूं चला बैट अंडर बैट भाई में आगे बैट बाट अ कि यह लो सर हम कुटन है आपको हमरा इस तरह से यह बुलाना जबरदस्ती तो नहीं लगी ना नहीं तो आप मुझे यह बताओ के इस वक्त पुलिस स्टेशन में कौन रहता है वैसे यह सारा प्लान बनाने से पहले मैंने किस से बात के थी आप से गी थी ना तो मुझे बताओ कि पुलिस स्टेशन में मेरे अलाव आप अकेले बैठेंगे क्या चलो जवाब दो जल्दी वो तो ठीक है लेकिन मुझे लगता है कुछ खत्रा है नमस्ते सर साही का सर पैस को समझता हूँ बोलो आपको कैसे पता तुम्हारा चेहरा सब बता रहा है सर वो अमर्नाथ नहीं अपु ने मारा है सर वो डीवाईपी का अध्यक्ष है नहीं इसलिए वैसे क्या आप पूरी बात जानते हैं सर अरे मैं उसी के बरे में सोच रहा था हां मैं भी वही सोच रहा था मानना पड़ेगा जैसे ही आपने बात का पता लगा लिया वहां से हट गए चाहे कुछ भी हो डर तो डर ही होता है किसका डर है आप मजाग कर रहे हैं क्या जो लोग आप लोगों को मारने के लिए आये थे आप लोग उनका मुकाबला नहीं कर पाए इसलिए आज सिप कर बैठे हैं मतलब उन गुंडों के बारे में उस साथ के बारे में पेट्रोल वाली आप लोगों को पता नहीं है आप लोग नंजन कोटे में है पता नहीं है सलामती चाहता है तो सारी बाते सच-चच बता दे अब अनाच सर के कहने पर पुली स्टेशन में गुंडे लोग आपको खतम करने के लिए पेट्रोल बम ले कर गये हुए है यह क्या सर चलिए सर पुली स्टेशन चलते हैं नहीं जाना है शराब पिने के बाने आया हूँ पर आपका मजाग उड़ाने नहीं आप लोगों को सच्चाई बता कर कोई फायदा नहीं है कुटान सर मुझे मत रोकिये मैं पुली स्टेशन जा रहा हूँ इस उमर में स्टेशन पे सोना ठीक रहे हैं कंट्रोल तुम अपनी दादी के गोद में सो जाओ मुझे बहुत काम करना है चल बाजवट अपना हनुमान का रूप लिखाओ अभे पागल हो क्या क्या अपने को पुली स्टेशन उड़ाने का है इस गाड़ी को नहीं हलू हाँ मा हाँ हम लोग ग्रूप स्टेडी कर रहे हैं ग्रूप स्टेडी ओके एक कट करना कट करना कबसे बज़ रहा है सुनो भाई यहाँ पर कुत्ते हैं क्या है डानसोर चाहिए क्या मैं यह ले सकता हूं क्या नाम है तेरा रोजी का कपड़ा खीचकर उसके बाल पकड़कर उसको रोलाने के लिए मैं यहां नहीं आया हूं अगर मैंने यहां पर अपना परताव दिखाया तो उसका असर तुम पर पड़ेगा अरे यार तुझ भी कर गाड़ी भगा उस आगे वाली गाड़ी को रोख अरे भाई इससे क्या बात हो गई जल्दी चला ओदे को गाड़ी को रोखने का अपने को भाई मेरे घर से भी कॉल आ रहा है अरे भगाना गाड़ी जीद बेटा कहा हो तुम आखिर तुमने ये क्या कर दिया हेलो बेटा क्या प्राब्लम है अरे यार पिता जी रोके अरे दस आत्मी को साथ लेकर पूरे गाउं में फ्लेक्स लगाने के लिए कहा था कि नहीं ऑफिस के बाहर सिगनल के कोने कोने पर अपने दल की जो पोस्ट है जहां कई भी उसे वहां रखो और सोमू उस दिवार पे अपना फ्लेक्स क्यों नहीं लगा अभी तक लगा दूंगा कब लगाएगा मरने के बाद जो भी बाते हो रही है उन बातों को सुनने के बादी मैं सीधा यहां आया हर जगह के बिखरे हुए लोग एक साथ खड़े हैं उन लोगों को यहां आने की क्या जरूरत थी उस सिंद्रा स्टेट के मामले में कोई भी बात आगे नहीं बढ़ी बहुत बड़े इंजीनियर समस्ता है वो कब किस वक्त आएगा पता नहीं एक बात तो तो तय है उनके साथ दील मैं कर लूँगा लेकिन अगर मेरी नजर से दो-चार लोग बच जाएंगे तो आप लोग शामिल हो जाईएगा क्योंकि कभी भी उन लोगों के पास आप लोगों को जाने का मौगा कल कुछ लोग मरने के लिए आ रहे हैं सब तैयार हो जाओ मुझे ना सुनना पसंद नहीं सर चलिए सर चलिए सर चलिए सर चलिए सर चलिए सिएक्षाकी अभएत्रहां अभएत्रहां नमस्तर पजापी मध्धुबाता हा दृताजते मधुच्छरमती सिंधदापा मात्री के रखेके तिरु से तने वद आपित्रहारे वहां सर जिस ओफिसर ने स्यूसाइट क्या था उसके भीवियों बच्ची सर अत्षी साफिक क कुषे स्यूस्तुदी साइब होसी संति . आड़ा आड़ा को एंद को एंद साथ अख कि वा खान चूआ को कुट कुट पो शरुट Yoga क्षा कुट हुआ! कार्दा दएज अजब सी! झाओ बाओ चाओ शाओ पाओ अच्झब रचर मैं कर दो कर दो हुआ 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 है हुआ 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 है डी वाई पी फिर से सता में आई तो मरनत का त्याचार बढ़ जाएगा नई पीड़ी भी साथ देगी सब कुछ बदल जाएगा अबदल दस बेस साल पहले एक लड़के ने ये सोचा भी नहीं होगा कि उसके जिन्देगी असी नरक बन जाएगी दो पार्टी के लोगों ने मिलकर हमारे पूरे गाउं में डाकर डालकर सब कुछ ले लिया उस हाथसे के बाद सब लोग डर गए थे और एक वक्त ऐसा आया था कि वो खून खरबा करने वालों का सरवनाश करने के लिए उस लड़के ने अपने आपको तयार किया बारा साल के लड़के ने दिल में ठान लिया उसको कानून के बारे में कुछ पता नहीं था कानून के खिलाफ लड़ने की उसने ठान लिती लेकिन कानून ने उस दिन उसको सजा दे कर अपनाने की कोशिश भी की थी लेकिन वक्त गुजर रहा था और उसके सीने की आग बुच नहीं रही थी वो अब भी उसी आपनी चल रहा है बैड या यहीं पता रहा है या या याइ याइ जिनको आपने मार कर भगाया था उनका अगले हपते वापस लोटने का प्लान है उनके स्वागत के लिए हम गाउवाले खटे हुए हैं जोपड़ पट्टी में वो लोग नर्व की जिन्दगी जी रहे हैं जब वो लोटकर आएं तो उन्हें नंजय कोटे में चैन से जीने देना महरबानी करके उन्हें अपनी सिंदगी अपनी तरह जीने का हग दो वो बिचारे पहले से ही परेशान हैं अब उन्हें और परेशान मत करना यह मैं समझना उनके लिए दया की भीग मांग रहा हूँ क्योंकि उनके साथ पूरा देश है और देश के हर नागरेक को देश में कहीं भी जाकर रहने का पूरा हक है जब भी ओपोजिशन पार्टी वाले आकर मुझसे रिक्वेस्ट कर दें तो मुझे बहुत मसा आता है लेकिन तुम्हारे रिक्वेस्ट में मजा नहीं है नंजै कोटे में आजादी से घुमने वाले जोपड़ पट्टी वालों को तुम लोग पनाह देने की कोशिश कर रहे है मत करो मेरी ताकत को अगर कोई कमजोर करने की कोशिश करता है तो मैं उसे बख्षता नहीं इसलिए उस ओफिसर को कहो कि मेरे घुटनों पर गिर कर रिक्वेस्ट करे तब मैं कुछ सोचूँगा अपू इसके बारे में आपका क्या विचार है जो मरने जा रहा है उसके खिलाफ कोई आफ़त की बात कहे तो उसे जान से मार देने के बराबर है यह बढ़िए बात कर दोड़िए जाए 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 लुटनोंаже झाए जाए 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 घटाए आज का दिन गरीबों का खून चूसने वाले जानदरों को मारने का दिन है यह ज्यास का एक बहुत बड़ा दिन है आप लोगों ने जो सफर शुरू किया था उसकी मनजिल करीब आ गई है आप लोग अगर सौ साल बाद भी लोटकर नंजय कोटे में आएंगे तब भी आपको वही पुराना सम्मान मिलना चाहिए आज आप जो एक कदम आगे बढ़ाएंगे तो वो आपकी कई पीडियों तक काम आएगा इस एक छोटे से कदम में आप भी कई पीडियों की भलाई छुपी होई है अत्याचार के खिलाफ और हंकार के खिलाफ दबाव बनाने वालों के खिलाफ ये जंग जो आज शुरू हो रही है उसे इतिहास में दर्च किया जाएगा जिन्दा है इतना काफी है और ज्यादा की उमीद मत रखना तर्च करेंगा लादा कि अमें जिसका इंतजार था वो दिन कल है हम जब आगे बढ़कर एंकार से भरे हुए अत्याचारियों का सामना करते हैं तो आंस वो के लिए कोई जगह नहीं होती हम अगर डटे रहे तो चाहे कानून ही क्यों न बदलना पड़े हमें नंजे कोटे में जगह मिलेगी कल वे जगह उानी का में जगह मिलेगी कोशीज मत हैं हमी कि उंचाई पर का वह हैं हुआ इसमें स्वेख घ्र्ट सभी tricky से चांद हैं सब्सक्राइब बता देगे से निए निए पर दोट के जगर पर आपके पार्टी में डॉक्तर संगीत आरी है क्या सब्सक्राइब गलो बता देगे सार आफ दिविर लिखता है। कि अच्छी अच्छी करें, दोक ना प्राइसरे संपर्ण को कहा बागी है। सुनो, ब्रेस कॉन्फरेंस बॉला है। तयार हो जाओ ये तमिलियन लोग यहां लौट कर वापस नहीं आने चाहिए बी-एश-जेडी का विश्वास दिराना होगा समझे कि नहीं हमें दूर से देखते ही छिप जाने वाले और पास आकर सलाह देने वाले हमेशा वफादार रहें तो मुझे अच्छा लगता है कुछ कर वाले पता है गो, गो पान, को पिते हो. सर, बार्डी को अभी अभी पैक की है, वो लेकर आ रहे हैं सर, बार्डी को अभी पैक की है, वो लेकर आ रहे हैं मैं बीजू, एसा ही सर ने आप से कुछ बात करने लिए भी जाएं डॉक्टर आप एंपी बनने का सपना लेकर इस नंजई कोटे में मत रहूँ आप ऐसे खड़े रहेंगे तो इसका अंजाम बहुत बुरा होगा सर के बारे में तो तुम जानती हो, इसलिए प्यार से समझा रहा हूँ चुप चाप यहां से चली जाओ डॉक्टर बाकी तो इस नंजई कोटे को छोड़कर तिलंगाना कैसे जाना है? पता ही होगा याद रखना हर पल तुम्हारे ओपर हमारी नजर है इस बात को याद रखना? चलता हूँ बेटी, अमरनाथ के दबाव के वज़े से मैंने अप्पू को समर्थन दिया मुझे इसमें ज्यादा दिल्चस्पी नहीं थी वैसे जब प्रेस कॉन्फरेंस होगी तो अप्पू के मामले में दुख जताते हुए थोड़ा आजो बाहा लेंगे और क्या? डी वाइसपी पार्टी का नए अभ्यार्थी कौन होगा बताएंगे हमें बताओ उन्य डी वाइपी पार्टी की नई अध्यक्ष मैं नहीं हूँ मैं तो अपना खुद का कारूबार सम्हालने जा रही हूँ थैंक्यू जाजी डरो मत मैं हूँ सेंदिल दादी को बोलना असने के लिए बोलना यह पुलिस वालों ने कुछ तंग किया गया मुझे बताओ ना मैं इनको देख लूंगा जाजी डरो मत मैं हूँ हम में से कोई भी पाटी छोड़कर नहीं जाएगा हम सब लोग पूरी तरह से एक जुठ हैं उन्होंने जो काम अधूरा छोड़ाया उसे हमें पूरा करना है इसके लिए वक्त बरबाद नहीं करना चाहिए दादाजी हम लोग निकले क्या आप रुकिये मैं बात करता हूं सार हमारी ओफिस में मीटिंग चल रही है इन लोगों के बारे में आप फिकर मत करो आप अपनी ड्यूटी ठीक से कीजिए तो अमरनाथ के डर से तुम लोग यहां पर पहुंच गए हो यहीं करोगे कब तक भगते रहोगे आप लोग देश में कहीं पर भी रहो लेकिन इसके जैसे नेता लोग आप लोगों के इर्दगिर घूनते ही रहेंगे तब क्या करोगे आप लोग धरती चीर कर उसके अंद अनिता यह अकिलापन और इतना भयानक दर्द तुम से भी ज्यादा हम लोगों ने महसूस किया है और उसे मैं अच्छे से जानता हूँ तुम लोगों को किसे भी हाल में नंजाई कोटे जाना ही होगा और कोई दूसरा रास्ता नहीं है हमें रास्ता दिखाने वाला इस दुनिया से जा चुका है अब तुम हमें नंजाई कोटे जाकर फिर से जिन्दगी सवारने के लिए के लिए कह रहे हो मैं जानती हूँ तुम हमारी भलाई जाते हो इतने साल हो गए है लेकिन आज भी हम अमरनाथ के डर के साय में जी रहे हैं नंजाई कोटे अब भी अमरनाथ के काबू में है जिसने हमारी भलाई का सपना देखा वो आज इस दुनिया में नहीं आपके लिए मामूली बात होगी पर हमारे लिए नहीं वो चाहता है ना कि मैं उसके पैर पकड़ के गड़गड़ा हूँ ठीक है मैं चाहता हूँ अधर प्षब जताओ प्राइब भलाई प्रॉप अरी कोज होसा हूँ को झाल प्रॉब ऐसके पर दो वाहता हुआ यदिए को प्लाई क्तलन है तो भलाई फिर आई ध्सके पर देखा पाँ कि भलाई को चाहता है आगेंग, करेंग... प्रींग, करेंग... करेंगेंग... करेंग! कि जाओ जाओ। हुआ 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 है मेरा और नंजन कोटे का बस एक ही स्वभाव है जो इस धर्ती पर गिरते ही विशाल पेड़ बन जाता है तुम बस एक बौधे हो और मैं एक विशाल पेड़ हूँ ना ही नंजन कोटे बदला और ना ही मैं हुआ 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 है हुआ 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 हु कर दो कि अ उन से खुब और आराए मेंगा हुँ पुब इसमार इसे हुआ और अराए मेंगा हुआ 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 इसे खुआ हुआ है जख्छंज में कर दिए जफ ऩको पो फिरAJईилась एप कं प्राण़को फपना एप कंशे लो country बिए टikes gu सकत हुरर 시청 क्या में लोग फम平 ख्राज हुर यह नंचन कोटे हमेशा मेरा रहेगा तुम नहीं लोगों की कमजोरी इसी में है यह उड़ते ही गिर जाते हैं जब हमने लोगों को गुस्सा आता है तो तुम जैसे अमीर मिट जाते हैं कर दो दो जाते हैं कर दो कि भूजा है जुजा नुजा इूँ नुजाओ कि अριली अचा रभी नुजा णिजिट में अजिए टेहमार कि अजिए कि यहां पाला दिए शुजा से ताला आए मैं जिए खिक अंट देज्ग करा देल को फबसे हैं पन्सले करो जए जो एकाँ इसके वहाँ को भार करेंग顏 थाओुर गारा पती ते वहाँ वहाँ तो फुड़ एकाँ नायरे लेे प्तिक ते जागे प्याँए करता जो वहाँ दूजिए एकाँ कर वहाँए नायरे ओ natuur जायरे ही कि वहाँए कि गड़ सोगताझार एक जाद कर दो कर दो कर दो जोपड़ पट्टी से जो भी लोग यहां आएंगे उनके आने तक यह यही पड़ा रहे है अब्दॉल उमर के तरह जिसने पाला था उसकी भी ऐसी कहानी बन गई है है झाल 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 कर दो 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 इनकी जिन्दगी में भी अब रोशनी उगने लगी है अपनी पुरानी तकलीफों को भूल कर लोग अब वापस अपने कहों लोटने लगे है नंजे कोटे का वो दर्दनाक इतिहास आज सिर्फ एक कहानी बन कर रहे गया है नंजे कोटे में जो अत्यचार हो रहा था उसे रोकने के लिए जिस एक नायक के आने की उमीद थी वो नायक आया भी था और शायद वो लोटकर वापस फिर आएगा नई सोच नई शिर्वात नई योजना उस शक्स के आने का हिंतिजार कर रहे है कर रहे है यहां आने के लिए तुमने किसी की पर्मिशन ली थी क्या हर महीरे यहां आकर उधम मचा देते हो यह दोड़नापुरी मेरा इलाका है यहां से कोई भी बच कर जा नहीं सकता भूपर वाला भी मुझसे बच कर नहीं जा सकता यहां किसे क्या करना है और कैसे जिना है उसका फैसला मैं करता हूँ मुझे मिटाने वाला कोई पैदा नहीं हुआ अग कोई मुझसे माफी मांगे आगया आएगा या फिर मैं उसका सर काट दूँ क्या कोई परिशानी है क्या अभी मिटा आएगा कर दो करता है झाल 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 झाल